सो हाय एवरीवन, स्वागत है आप सभी आंगनवाड़ी वर्कर्स का पोषण ट्रैकर ऐप की एक और नई वीडियो में। जैसे कि हम सभी लोग जानते हैं कि पोषण ट्रैकर ऐप पे जो भी काम होता है वो ऑनलाइन डाटा फीड किया जाता है। तो मान लीजिए कभी आपका नेट काम ना करे या फिर आपका जो इंटरनेट पैक है वो समाप्त हो जाए, या फिर कभी-कभी ऐसा होता है कि इमरजेंसी के दौरान जो नेट की सेवाएं हैं उसको बंद कर दिया जाता है, तो उस टाइम आप लोग पोषण ट्रैकर ऐप में कौन-कौन सा जो महत्वपूर्ण काम है उसको आप लोग बिना इंटरनेट के कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में आपको इसी के रिगार्डिंग बताने वाले हैं। तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। वीडियो को आप लोग शुरू से लेकर लास्ट तक ज़रूर देख लीजिएगा। अगर वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आती है तो आप लोग इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। तो चलिए जानते हैं कि बिना इंटरनेट के हम लोग पोषण ट्रैकर ऐप में कौन-कौन सा काम कर सकते हैं। देखिए, अभी हमने यहाँ पे पोषण ट्रैकर ऐप ओपन किया है और हमने यहाँ पे अपना नेट ऑफ कर लिया है। देख सकते हैं यहाँ पे जैसे ही आप लोग नेट ऑफ करेंगे तो आपको यहाँ पे एक आ, सिंबल दिखाया जाएगा कि आपका जो नेट है वो यहाँ पे ऑफलाइन मोड में काम कर रहा है। और नीचे भी आप लोगों को देखने को मिल जाएगा offline mode can store last three days data only. यानी कहने का मतलब है कि अगर आप लोग ऑफलाइन मोड में काम करते हैं तो आपका जो डाटा है वो तीन दिनों के लिए आपके फ़ोन में स्टोरेज रहेगा। यानी कि तीन दिनों के अंदर आपका जो नेट पैक है वो आ जाता है, या फिर आप कहीं से भी वाईफाई के अपना नेट ऑन कर लेते हैं तो वो तीन दिनों के अंदर आपका डाटा सर्वर पे अपलोड हो जाता है। ठीक है, तो इस प्रकार से ये बिना इंटरनेट की सेवाएँ जो है इस प्रकार से काम करती है। अब चलिए हम लोग जानते हैं कि कौन-कौन से महत्वपूर्ण काम को हम लोग कर सकते हैं। देखिए, फर्स्ट नंबर यहाँ पे आप बेनिफिशरी वाली कैटेगरी में आएंगे। ठीक है, आने के बाद यहाँ पे जितने भी लाभार्थी हैं उन सभी का आप न्यू रजिस्ट्रेशन ऑफलाइन मोड में आसानी से कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे हम किसी एक कैटेगरी को ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं कि जो भी बच्चे का नाम है वो दिखा रहा है। जैसे कि यहाँ पे न्यू रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करेंगे तो आपका इस प्रकार से पेज खुल के आएगा और यहाँ पे आप इस भी लाभार्थी का रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं उसका नाम यहाँ पे डालेंगे। उसके बाद यहाँ पे बच्चे का अगर आधार कार्ड है तो यहाँ पे आधार कार्ड डालेंगे, अगर नहीं है तो उसके माता का आधार कार्ड डालेंगे। यहाँ पे यस वाले पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे उसके माता का आधार कार्ड का ऑप्शन डालने का आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पे आधार कार्ड के अनुसार आपको डेट ऑफ बर्थ डाल लेना है। ठीक है, उसके बाद यहाँ पे अगर हेल्थ आईडी है तो आप लोग डालिएगा, वरना इसको छोड़ सकते हैं। फिर यहाँ पे बच्चे का डेट ऑफ बर्थ डालना है, यहाँ पे मेल फीमेल सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे नेम ऑफ द फादर या गार्जियन का नाम आपको यहाँ पे डाल लेना है। फिर यहाँ पे उसके माता का नाम यहाँ पे डाल देना है, ठीक है। ये सब डालने के बाद आपको यहाँ पे मोबाइल नंबर डाल लेना है। मोबाइल नंबर डालने के बाद आपको कैटेगरी सेलेक्ट करना है कि वो किस श्रेणी से वो बिलोंग करते हैं, S C, S T, O B C, जो भी यहाँ पे कैटेगरी है यहाँ पे आप लोग क्लिक करेंगे तो ये इसका जो ऑप्शन है वो खुल के आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे रिलीजियस माइनॉरिटी का ऑप्शन आप लोग को यहाँ पे हमेशा नो ही देखने को मिलेगा। अगर ये जो लाभार्थी है वो रिलीजियस माइनॉरिटी है तो यहाँ पे यस करेंगे, वरना इसको ऐसे ही छोड़ देंगे। यहाँ पे बच्चे का वज़न डालेंगे, कितना केजी में उसका वज़न है। उसके बाद यहाँ पे हम उस बच्चे का हाइट नाप मापेंगे और सेंटीमीटर में यहाँ पे डाल देंगे। इतना कुछ करने के बाद आपको यहाँ पे सबमिट का एक ऑप्शन मिल जाता है। आप यहाँ पे जैसे ही सबमिट करेंगे तो आपका जो लाभार्थी है वो सेव हो जाएगा, ठीक है। और सेव हो जाने के बाद आप लोग कहाँ पे देख पाएंगे कि ये जो लाभार्थी है वो सेव हुआ है कि नहीं हुआ है। यहाँ से हम बैक करेंगे तो उसके बाद आपको कहाँ पे देखना है, जैसे कि यहाँ पे आप लोग क्लिक करेंगे तो उस लाभार्थी का आपने न्यू रजिस्ट्रेशन किया है तो वो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा, ठीक है। और उसके साथ ही साथ आप poshan tracker App में जो महत्वपूर्ण काम डेली ट्रैकिंग का होता है उसको भी आप लोग यहाँ से ऑफलाइन मोड में कर सकते हैं। डेली ट्रैकिंग पे क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप आंगनबाड़ी केंद्र का स्टेटस डालेंगे कि आपने आज आंगनबाड़ी केंद्र खोला है या नहीं खोला है, ठीक है। यहाँ पे ओपन क्लोज का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। अगर नहीं खोला है तो यहाँ पे क्लोज करेंगे और खोला है तो यहाँ पे ओपन पे क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पे आंगनबाड़ी केंद्र का स्टेटस यहाँ पे सेव कर सकते हैं। अगर यहाँ पे ओपन वाले पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे बच्चों का अटेंडेंस भरने का ऑप्शन खुल के आ जाएगा। यहाँ पे हमने फ़िलहाल क्लोज़ किया है तो यहाँ पे अटेंडेंस का ऑप्शन नहीं देखने को मिलेगा। तो इस प्रकार से आप लोग यहाँ पे A W C daily tracking भी कर सकते हैं ऑफलाइन मोड में, ठीक है। और बाकी आप लोग कोई भी एक्टिविटी करना चाहेंगे तो आप लोग यहाँ पे नहीं कर पाएंगे। जैसे कि यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपको इस प्रकार से पॉपअप देखने को मिल जाएगा। मोड वाले ऑप्शन पे भी क्लिक करेंगे तो इस प्रकार से पॉपअप देखने को मिल जाएगा। सिर्फ और सिर्फ आप लोग यहाँ पे न्यू रजिस्ट्रेशन और डेली ट्रैकिंग का काम कर सकते हैं ऑफलाइन मोड में, ठीक है। उसके बाद एक और महत्वपूर्ण जो काम है, जैसे कि आप लोग poshan tracker App में लॉगिन करेंगे। जैसे कि फिर से हम यहाँ पे नेट को ऑन कर लेते हैं, ठीक है। ऑन करने के बाद यहाँ पे हम मोड वाले ऑप्शन में आ जाते हैं और यहाँ पे लॉग आउट हो जाते हैं। लॉग आउट होने के बाद हम फिर से यहाँ पे नेट को ऑफ करेंगे। नेट ऑफ करने के बाद यहाँ पे हम अपना मोबाइल नंबर और एम पिन डाल के देखते हैं कि यहाँ पे लॉगिन हो रहा है या नहीं हो रहा है, क्योंकि पहले यहाँ पे ऑफलाइन मोड में लॉगिन हो जा रहा था। चलिए हम चेक कर लेते हैं। तो हमने अपना मोबाइल नंबर और एम पिन डाल दिया है। अब यहाँ पे हम लॉगिन वाले पे क्लिक कर देते हैं। तो आप जैसे ही लॉगिन वाले पे क्लिक करेंगे तो ऑफलाइन मोड में यहाँ पे अभी फ़िलहाल लॉगिन नहीं हो रहा है, बट पहले यहाँ पे लॉगिन हो जा रहा था। तो अभी यहाँ पे आप लोग ऑफलाइन मोड में लॉगिन नहीं कर पाएंगे। बाकी जो दो काम हमने आपको बताया कि न्यू रजिस्ट्रेशन और डेली ट्रैकिंग आप लोग कर सकते हैं, तो जो मोड में वो आपका तीन दिनों के लिए वैलिड रहेगा। तीन दिनों के अंदर आपको एक बार नेट वाईफाई के ज़रिए या आप नेट डलवा के जो इसका डाटा है वो सर्वर पे अपलोड कर सकते हैं। तो I hope आप लोगों को आज की इस वीडियो से जानकारी मिल गई होगी। अगर वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करके शेयर कर दीजिएगा और यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और इस वीडियो से रिगार्डिंग कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। तो मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए आप सभी का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।